हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे यूटूब चैनल में आज मैं आपके साथ शियर कर रही हूँ बालों की ग्रोथ बढ़ाने और बालों की फ्रीजिनेस को कम करने के लिए एलोवेरे जिल से बना हुआ हियर ओयल बालों को मॉस्चिराइज करने के लिए आप एलोवेरे की तेल का इस्तमाल कर सकते हैं ये बालों को नैच्रल तरीके से नरिश और हाइटरेट करता है जिससे बाल रूखे और फ्रीजी नहीं होते अगर आपका स्कैल साप नहीं है, रूसी है खुली जैसी समस्या है तो आप एलोवेरे से बने हुए तेल का इस्तमाल कर सकते हैं ये एक प्राकर्टिक क्लिंजर की रूप में भी काम करता है और स्कैल पर जमी सारी गंदिकी को आसानी से हटाता है आप एलोवेरा ओयल घर पर भी तयार कर सकते हैं तो चली श्टार्ट करते हैं यह रोईल बनाना. सब-सपहले आपको एलुवरा का एक पता लेना है और इसे काठ कर इसका जैल अलग कर लेना है. इसके बाद इसे मिक्सर ग्रैंडर में आपको ग्रैंड कर लेना है और अच्छी तरह से इसे फेंट ले. इसके बाद एक पैन में नारियल का तेल डाले और इसमें एलोवरे जल एड़ कर दे और जब ये ब्राउन होने लगे तो गैस को ओफ कर दे और तेल को थंडा होने के लिए छोड़ दे फिर किसी एरटाइट कंटेरर में आप इसे स्टोर करके रख सकते हैं और जब भी आपको इसका इस्तमाल करना हो तो आप इसे अपने हातों में लेकर अपने स्कैल्प की अच्छे से मसाज करें और एक गंडा इसे ऐसे ही लगा रहे ने दे उसके बाद अपने हेर को वाश कर लें कुछी दिनों के इस्तमाल से आपको बहुत अच्छे रिजल्ट मिलेंगे आपके बालों के ग्रोथ बढ़ेगी, बालों के फ्रेजिनेस कम होगी, ड्राइनेस की समस्या भी दीरे-दीरे खतम होने लगेगी सो फ्रेंड्स यही थी मेरी आज की वीडियो, अगर आप कोई वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करें मिलती हूँ आप से अपनी नेक्स वीडियो में, तब तक के लिए थांकियो सो मच